वसुधैव कुटुंबकम की परिकल्पना बहुत पुरानी है। भारत में सदा से हमारा इस धारणा में विश्वास रहा है कि सारा संसार एक परिवार है। यहाँ मैं राष्ट्रों की सत्ता और महत्ता के बारे में नहीं सोच रहा हूँ।
देश के सर्वाधिक करिश्माई नेताओं में शुमार जननायक, संसदीय राजनीति के पुरोधा, गठबंधन राजनीति के महारथी, प्रखर वक्ता
तो एक हाथ में भारत का संविधान और दूसरे में समता का निशान लेकर मैदान में कूदेंगे और जूझेंगे।
और दुश्मनों को भी दोस्त बना लेने वाले अजात शत्रु Atal Bihari Vajpayee. Vajpayee जी को देश के राजनीतिक पटल पर एक ऐसे विशाल व्यक्तित्व वाले राजनेता के रूप में सम्मान दिया जाता है, जिनकी व्यापक स्तर पर स्वीकार्यता है और जिन्होंने तमाम अड़चनों को दरकिनार करते हुए नब्बे के दशक में राजनीति के मुख्य मंच पर न केवल BJP को स्थापित किया, बल्कि 24 दलों के साथ पाँच साल सरकार चलाकर ऐसा करने वाले पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री बनने का गौरव भी हासिल किया। अपनी वाणी के ओज और ठोस फैसले लेने के लिए जाने जाने वाले Vajpayee को भारत पाकिस्तान संबंधों में तनाव को दूर करने की दिशा में ठोस कदम उठाने का श्रेय दिया जाता है। अपने इन ठोस कदमों की वजह से ही वह BJP के राष्ट्रवादी राजनीतिक एजेंडे से दूर एक व्यापक फलक वाले राजनेता के रूप में जाने और समझे जाते हैं। 50 से अधिक सालों का संसदीय अनुभव समेटने वाले Atal Bihari Vajpayee का राजनीतिक कैरियर उन्नीस सौ सत्तावन में शुरू हुआ, जब वो पहली बार यूपी के बलरामपुर से संसद के सदस्य चुने गए। जनसंघ और BJP के संस्थापक सदस्यों में से एक Vajpayee जी नौ बार लोकसभा के लिए चुने गए, जबकि दो बार वह राज्यसभा के सदस्य निर्वाचित हुए। लगभग चार दशक तक BJP के विपक्ष में रहने के बाद Vajpayee उन्नीस सौ छियानवे में पहली बार प्रधानमंत्री बने, लेकिन संख्या बल में मात खाने से उनकी सरकार महज तेरह दिन ही चल सकी। आंकड़ों ने एक बार फिर Vajpayee के साथ लुकाछिपी का खेल खेला और 1999 की शुरुआत में बहुमत नहीं होने की वजह से उनके नेतृत्व वाली दूसरी सरकार भी गिर गई। हालाँकि 1999 के चुनाव में Vajpayee जी एक स्थिर गठबंधन सरकार के मुखिया बने, जिसने अपना पाँच साल का कार्यकाल पूरा किया। Vajpayee सरकार का कार्यकाल साहसिक और दृढ़ निश्चयी फैसलों के रूप में जाना जाता है। तमाम अंतर्राष्ट्रीय विरोधों के बावजूद उनकी सरकार ने मई उन्नीस सौ अट्ठानवे में पोखरण में परमाणु परीक्षण किए।
Today, at 15:45 hours, India conducted three underground nuclear tests in the Pokhran range.
राजनीतिक तौर पर Vajpayee की सफलता इस बात से आंकी जा सकती है कि वो न केवल बस लेकर लाहौर गए, बल्कि आगरा में मुशर्रफ के साथ भी रिश्तों को सुधारने की कोशिश की। संयुक्त राष्ट्र में पहली बार हिंदी में भाषण देकर उन्होंने विश्व मंच पर हिंदी का मान बढ़ाया। आर्थिक मोर्चे पर उनकी सरकार ने देश को तमाम कामयाबियाँ दिलाई तो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना और नदियों को जोड़ने की परियोजना की शुरुआत कर वाहवाही लूटी। राजनीति की महारथी के अलावा वो अपनी भाषण कला और साहित्य प्रेम के लिए भी जाने जाते हैं। उनके कविता संग्रह मेरी इक्यावन कविताएँ ने लोगों के दिलों में अपनी छाप छोड़ी है।
रोए आँख न रोए, धुल जाएँगे स्वप्न सजोए, छलना भरे विश्व में केवल सपना ही तो सच होता है।
25 दिसंबर 1924 को मध्य प्रदेश के ग्वालियर में जन्मे Vajpayee जी ब्रिटिश शासन का विरोध करने के लिए किशोरावस्था में जेल भी गए। कॉलेज के समय से ही आरएसएस के संपर्क में आए Vajpayee जी 1977 में जनता सरकार में विदेश मंत्री भी रहे। लंबे समय तक विपक्ष में रहते हुए भी Atal Bihari Vajpayee में कभी भी अपने राजनीतिक विरोधियों के लिए बैर नहीं रहा। विपक्ष के नेता के रूप में जब और जहाँ सत्तारूढ़ दल और उसके मुखिया की तारीफ़ करने की ज़रूरत महसूस हुई, Vajpayee ने उन्मुक्त कंठ से तारीफ़ की। चाहे वो भारत पाकिस्तान का युद्ध का वक्त हो या फिर तमाम राष्ट्रीय आपदा की घटनाएँ, Atal Bihari Vajpayee ने हमेशा दलगत राजनीति से ऊपर उठकर बात की। आधुनिक भारत में जवाहरलाल नेहरू और इंदिरा गांधी को छोड़ दें तो Vajpayee ही ऐसे नेता हैं जिनकी स्वीकार्यता पार्टी लाइन, धर्म, जाति से हटकर हर दल, हर वर्ग, हर उम्र के लोगों में है। DD news.